जिंदगी कब परिणाम देगी क्या पता, जिंदगी कब वरदान बनेगी क्या पता, जिंदगी कब परिणाम देगी क्या पता, जिंदगी कब वरदान बनेगी क्या पता। मिलते रहो, मुस्कुराते रहो, आगे बढ़ते रहो, क्योंकि ये जिंदगी कब आखिरी सांस लेगी क्या पता, ये जिंदगी कब आखिरी सांस लेगी क्या पता। अपनी बात की शुरुआत भगवान श्री की वाणी से करना चाहूँगा। भगवान श्री ने अपने शिष्यों को संबोधित करते हुए कभी कहा था, को ओ पीम पणासेई माणो विनय नासणो माया मित्ताणि नासेई और लो सब विनाशणो। मैं चाहूंगा सभी साथ में गुनगुनाएंगे। भगवान ने कहा है कि क्रोध प्रीति का नाश करता है। सभी बोलेंगे, क्रोध प्रीति को नष्ट करता है, मान विनय को नष्ट करता है, माया मैत्री को नष्ट करती है और लोभ सब कुछ नष्ट कर देता है। बहुत प्यारी लाइनें हैं जो हमें अपने जीवन से जोड़नी चाहिए और हमें अपने आप को मोटिवेट करना चाहिए। श्री भगवान कहते हैं कि क्रोध प्रीति को नष्ट करता है, मान विनय को नष्ट करता है, माया मैत्री को नष्ट करती है और लोभ सब कुछ नष्ट कर देता है। तब भगवान से पूछा गया कि प्रभु आपने बिल्कुल सही कहा है, लेकिन हम इन चारों को जीतें कैसे? तब भगवान ने बहुत प्यारी बात कही थी कि क्षमा के द्वारा क्रोध का हनन करना चाहिए। क्षमा के द्वारा क्रोध का हनन करना चाहिए, नम्रता के द्वारा अहंकार का हनन करना चाहिए, सरलता के द्वारा माया का हनन करना चाहिए और संतोष के द्वारा लोभ को जीतने की कोशिश करनी चाहिए। मैंने आपको कहा कि हमारे मन के तीन दोष मैंने आपको पहले बताए थे। पहले हमारा मन का दोष है ईर्ष्या, दूसरा हमारा मन का दोष है अकड़, तीसरा हमारे मन का दोष है माया और चौथा हमारे मन का दोष है लोभ। ये चार दोष जब हमारी जिंदगी में आते हैं तो हमारे दोस्त नहीं दुश्मन बन जाया करते हैं। और जब हम इन चारों को हटा करके इनकी जगह अच्छे सद्गुण लेकर के आते हैं, क्रोध की जगह जब हम क्षमा को लेकर के आते हैं तो क्रोध हमारा दुश्मन बनता है और क्षमा हमारा मित्र बन जाता है। जब हम अहंकार की बजाय नम्रता को लेकर के आते हैं तो अहंकार तो हमें नीचे गिराता है, पर नम्रता हमें ऊपर उठा दिया करती है। और जब हम माया की जगह सरलता को लेकर के आते हैं तो माया से तो आत्मा की दुर्गति होती है, पर सरलता से आत्मा का उत्थान हो जाया करते हैं। और आज मैं जिस बिंदु पर आप सबको फोकस करना चाहूंगा वो है कि हमें लोभ पाप की ओर ले जाता है, पर संतोष हमें कल्याण की ओर ले जाया करता है। हमें अपने जीवन में लोभ को जगह देने की बजाय संतोष को जगह देनी चाहिए। इसीलिए तो हमारे बड़े बुजुर्गों ने बहुत प्यारी बात कही कि संतोषी सदा संतोषी सदा सुखी और असंतोषी सदा दुखी। असंतोषी हमेशा दुखी रहता है और संतोषी हमेशा सुखी रहता है। लोभ हमारे जीवन का ऐसा दोष होता है, जब हम जीवन में अगर कुछ पाना चाहते हैं और उसके लिए हम साम दाम दंड भेद कुछ भी नीति अपना करके जब हम किसी चीज को पाने की कोशिश करते हैं तो वो चीज तो हमारे हाथ में हो सकती है, आ जाए, लेकिन उससे हमारी आत्मा का हनन और पतन हो जाया करता है। इस दुनिया में तीन शब्द हैं। नंबर एक लोभ, जो हमें कहता है लूट करके खाओ। लोभ क्या कहता है? लूट करके खाओ। और दूसरा है परोपकार, जो हमें कहता है बांट करके खाओ। लोभ क्या कहता है? लूट करके खाओ। और परोपकार क्या कहता है? लुटा करके खाओ, दूसरों को बांट करके खाओ। तो जो लूट करके खाता है वो इंसान के रूप में भी शैतान होता है, लेकिन जो लुटा करके खाता है वो इंसान के रूप में भी भगवान होता है। तो हमें इंसान के रूप में शैतान बनने की बजाय इंसान के रूप में ही भगवान बनने की कोशिश करनी चाहिए। गुरुदेव ने कहा था, भगवान को इंग्लिश में क्या कहते हैं? गॉड। स्पेलिंग क्या है? जी ओ डी। भगवान को इंग्लिश में गॉड कहते हैं और उसकी स्पेलिंग जी ओ डी होती है। और उसको एक बार उल्टा करके बोलिए तो क्या हुआ? थोड़ा फर्क हुआ या ज्यादा फर्क हुआ? जैसे जीओडी को अगर उल्टा कर देते हैं तो डीओजी बन जाता है, यानी कि जब इंसान लोभ की ओर बढ़ता है तो डीओजी बन जाता है, और जब इंसान परोपकार और संतोष की ओर बढ़ता है तो डीओजी की बजाय जीओडी बन जाया करता है। तो हमें अपने जीवन में डीओजी बनना है कि जीओडी बनना है? क्या बनना है? जीओडी बनना है। तो जीओडी बनना है तो भगवान कहते हैं कि हमें अपने जीवन में कभी भी अपने ऊपर लोभ को हावी नहीं होने देना चाहिए। आप कब्जी से गुजरे होंगे। कब्जी यानी जब पेट में मल जमा हो जाता है तो उसे कब्जी कहते हैं। ठीक वैसे ही जब इंसान के मन में मैल जम जाता है तो उसी को लोभ कहा जाता है। तो कब्जी तो पेट का मल है और लोभ हमारे मन का मैल हुआ करता है। तो हमें अपने इस मन के मैल को दूर हटाने की कोशिश करनी चाहिए। पर इंसान की ऐसी फितरत होती है कि जैसे जैसे लाभ होता है वैसे वैसे लोभ बढ़ता ही जाता है। जैसे जैसे लाभ होता है वैसे वैसे लोभ बढ़ता जाता है। जैसे हमने, हमारी ख्वाहिश थी कि मेरे, मैं लखपति बन जाऊं, और जैसे ही हम लखपति बन गए तो हमारा कंट्रोल अपने आप पर आता है नहीं आता है। जैसे ही हम लखपति बनते हैं तो फिर लाभ से लोभ और बढ़ जाता है, और फिर हमारे मन में आता है कि अब लखपति से मुझे करोड़पति बनना है, और कोई करोड़पति बन जाए तो फिर मन में संतोष नहीं आता, फिर उसे लगता है कि अब मुझे अरबपति बनना है, और अरबपति बन जाए तो फिर आता है कि अब मुझे खरबपति बनना है, और इंसान आगे से आगे बढ़ता चला जाता है। अरे भाई, तुम पत्नी के पति और क्या चाहिए? लेकिन हमारे मन पर हमारा कंट्रोल नहीं रहता है। इंसान इसलिए नहीं कमाता है कि उसको जरूरत है, इंसान इसलिए नहीं कमाता कि उसको जरूरत है, इंसान इसलिए कमाता है कि उसको कमाने की आदत लग जाती है। और आदत ऐसी लग जाती है कि अगर सात पीढ़ी का हो जाए तो भी मन तृप्त नहीं होता है, मन में संतोष नहीं आ पाता है। तो श्री भगवान कहते हैं कि जैसे जैसे लाभ होता है वैसे वैसे लोभ बढ़ता ही चला जाता है। लोभी पुरुष को कभी तृप्ति नहीं आती है, लोभी पुरुष को कभी तृप्ति नहीं आती है। कहते हैं कि अगर कैलाश के समान सोने के असंख्य पर्वत हो जाए तो भी लोभी पुरुष को तृप्ति नहीं आती है, क्योंकि इच्छाएं तो आकाश के समान अनंत होती है। इच्छाएं तो आकाश के समान अनंत होती है। हम इच्छाओं के ऐसे गुलाम बन जाते हैं, ऐसे गुलाम बन जाते हैं। इच्छाएं तो चक्रव्यूह की तरह होती है, उसमें घुसना तो आसान होता है पर निकलना बड़ा मुश्किल हुआ करता है। तो श्री भगवान कहते हैं कि हमें अपने जीवन में लोभ पर संतोष की लगाम लगानी चाहिए, लोभ पर संतोष की लगाम लगानी चाहिए। लोभी व्यक्ति न तो धन का उपयोग करता है, न खुद के लिए उपयोग करता है, न दूसरों को उपयोग करने देता, न खुद उपयोग करता है, न दूसरों को उपयोग करने देता। बस बस देख देख के, देख देख के सुखी होता है, हाँ मेरे पास इतना, मेरे पास इतना, मेरे पास इतना। कभी न तो खुद उपयोग कर पाता है, न दूसरों को उपयोग करने देता है। ऐसा व्यक्ति लोभी हुआ करता है। और संतोषी व्यक्ति खुद भी सदुपयोग करता है और दूसरों को भी उपयोग करने के लिए दिया करता है। तो हमें अपने जीवन में किसको महत्व देना चाहिए? किसको महत्व देना चाहिए? हमें लोभ की बजाय संतोष को महत्व देना चाहिए। हमारे शास्त्रों में एक बहुत प्यारी घटना आती है। कहते हैं कि एक राज पंडित की अचानक मृत्यु हो जाती है। राज पंडित की जो धर्मपत्नी, उसका एक बेटा होता है। वो बेटे से कहती है कि देखो, जब तेरे पिताजी थे तो हमारे पूरे राज्य में ठाट बाट, नाम, शान, शौकत थी। अब पिताजी चल गए तो अब हमें कोई नहीं पूछता है। तू ऐसा कर कि तू भी पढ़ लिख करके, तू भी पढ़ लिख करके पंडित बन जा, ताकि फिर से हमारा मान सम्मान बन जाए। तो बेटा पूछता है कि माँ मैं क्या करूं? तो माँ कहती है कि पास वाले गांव में तेरे पिताजी के मित्र रहते हैं, तू वहां पर चला जा, वो तुझे पढ़ा लिखा करके योग्य बना देंगे। और कहता है कि उनका बेटा पास वाले गांव में पंडित जी के पास पढ़ने के लिए चला जाता है और पंडित जी उसकी व्यवस्था एक सेठ के यहाँ पर खाने पीने और रहने की व्यवस्था कर देते हैं। तो उसका खाना पीना रहना तो सेठ जी के यहाँ पर होता है और पढ़ने के लिए वो पंडित जी के पास आया करता था। और कहते हैं कि सेठ जी ने सेठ जी ने उसके खाने पीने रहने की व्यवस्था के लिए एक नौकरानी को नौकरानी का प्रबंध कर दिया था। पता नहीं संयोग कैसा बनता है, पता नहीं संयोग कैसा बनता है कि उस नौकरानी के साथ रहते रहते उस लड़के को उससे प्यार प्यार हो जाता है। और कहते हैं एक दिन वो दोनों वहां से भग करके कहीं और ही चले जाते हैं। थोड़े दिन तो जैसे तैसे व्यवस्था होती है, फिर उसके बाद खाने के लाले पड़ने शुरू हो जाते हैं। तो पत्नी कहती कि भाई कमा करके लाओ, कमा करके लाओ, घर कैसे चलेगा? तो वो कहता है कि भाई मुझे तो कमाना धमाना आता नहीं है, मुझे तो कमाना धमाना आता नहीं है, मैं क्या करूं? तो पत्नी कहती है कि इस इस राज्य के राजा का नियम है कि जो भी सुबह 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 वो जिसका भी मुंह देखता है, सुबह सुबह सबसे पहले वो जिस पंडित का मुंह देखता है उसको मुंह मांगा इनाम, मुंह मांगा इनाम देता है। उसको स्वर्ण मुद्राएं, दो मासा सोना उसको उपहार में दिया करता है। तुम चले जाओ, तुम चले जाओ, अगर तुम्हें दो मासा सोना मिल गया तो हमारा काम और आसान हो जाएगा। उस व्यक्ति के मन में आता है कि अगर मैं सुबह गया और कोई और पहले आ गया तो मुझे नहीं मिल पाएगा, तो वो रात को ही रवाना हो जाता है, रात को ही रवाना हो जाता है। और जब रात को रवाना होता है तो सैनिक लोग रात को एक अनजान व्यक्ति को देखते हैं तो उसको पकड़ करके जेल में डाल देते हैं। सुबह राजा के सामने उसको प्रकट किया जाता है, राजा के सामने उसको प्रकट किया जाता है। वो अपनी सारी हकीकत राजा को बता देता है कि इस तरह मैं तो दो मासा सोना लेने के लिए रात को ही निकल गया था। तो उसकी सरलता देखकर के राजा बड़ा खुश हो जाता है और राजा कहता है कि चल अब मैं तुझे मुंह मांगा वरदान, अब मैं तुझे मुंह मांगा वरदान दूंगा, जो तुझे चाहिए तू मांग ले। जैसे ही वो व्यक्ति ये सुनता है तो उसके मन में आता है कि राजन आप ठहरो, मैं सोच करके बताता हूं, राजन आप ठहरो, मैं सोच करके बताता हूं। वो एकांत में जाता है, सोचता है कि राजा राजा मुंह मांगा वरदान देने वाला है तो मुझे क्या मांगना चाहिए। मन में आता है कि मैं राजा से सौ सोनैये मांग लेता हूं, सौ सोनैये मांग लेता हूं और मेरा गुजारा आराम से चल जाएगा। फिर मन में आता है कि सौ सोनैया मांग लूंगा, वो तो छह महीने में खत्म हो जाएगी, फिर क्या होगा। फिर मन में आता है कि हजार सोनैया, हजार सोनैया मांग लेता हूं। फिर मन में आता है वो भी तो खत्म हो जाएगी। फिर मन में आता है कि एक लाख सोनैया मांग लेता हूं। फिर मन में आता है कि एक लाख सोनैया भी मांग लूंगा, लेकिन मुझे अपना मकान भी तो बनाना है, मुझे अपनी कोठी भी तो बनानी है, वो फिर खत्म हो जाएगा। फिर मन में आता है कि एक लाख सोने की बजाय दस लाख स्वर्ण मुद्राएं मांग लेता हूं।
फिर उसके मन में आता है कि 10 लाख स्वर्ण मुद्राएं भी हो गई, लेकिन इस राज्य का जो सेठ है वो तो मुझसे ऊपर ही, वो तो मुझसे ऊपर ही रहेगा। फिर मन में आता है कि राजा से क्यों ना उसका आधा राज्य ही, क्यों ना उससे उसका आधा राज्य ही मांग लेता हूं। फिर मन में आता है कि आधा राज्य भी मांग लूंगा, लेकिन ये राजा तो मेरे ऊपर ही रहेगा, ये राजा तो मेरे ऊपर ही रहेगा। फिर मन में आता है क्यों ना जब राजा खुले मन से दे रहा है तो राजा से उसका पूरा राज्य ही, पूरा राज्य ही मांग लेता हूं। और उसके मन में इस तरह की धाराएं चल रही होती है, तभी राजा उसको आवाज देता है, अरे भाई इतनी देर लगा ली तूने, सोचने में इतनी देर लगा ली, भाई क्या तुझे चाहिए। जैसे ही राजा की वो आवाज सुनता है कि फिर उसके मन में धाराएं बदलती है कि अरे मैं कैसा मूर्ख, अरे मैं कैसा मूर्ख, जो राजा मेरा हित चाहता है, मेरा कल्याण चाहता है, मैं उससे उसका राज्य ही छीनने वाला, मैं उससे उसका राज्य ही मांगने के लिए चला बैठा। और उसकी मन की धाराएं बदलती है और उसके मन में आता है, ओ हो ओ हो ओ हो, मैं अपने मन की इच्छाओं का कितना गुलाम बन गया, मैं अपने मन की इच्छाओं का कितना गुलाम बन गया। उसके मन में आता है कि ये मन की इच्छाएं तो पूरी होने वाली, ये मन की इच्छाएं पूरी होने वाली नहीं है। और उसकी मनोधारा बदलती है, उसकी विचारधारा बदलती है और वो राजा से कहता है कि राजन अब मुझे कुछ नहीं चाहिए। वो राजा से क्या कहता है, अब मुझे कुछ नहीं चाहिए। राजा पूछता भाई क्या हुआ? राजा पूछता भाई तू मांगने के लिए आया था और तू कह रहा कुछ नहीं चाहिए। तब वो व्यक्ति कहता है कि जब मैंने अपने मन में झांका, जब मैंने अपने मन में झांका और अपनी मन की धाराओं को देखा तो मुझे लगा मैं मांगने के लिए बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, बढ़ता गया, लेकिन मेरे मन में मांगने का अंत तो आया ही नहीं, मन में मांगने का अंत तो आया ही नहीं। अब मुझे लगता है कि अब मुझे मन का गुलाम बनने की बजाय मुझे अपने इस मन को ही गुलाम बना लेना चाहिए। मुझे मन का गुलाम, इच्छाओं का गुलाम बनने की बजाय मुझे अपनी इच्छाओं को ही गुलाम बना लेना चाहिए। और कहते हैं कि वो व्यक्ति आत्मबोध से भरा होकर वो संसार की राह का त्याग कर देता है और संन्यास और जंगल की राह पकड़ लेता है। और वही कहते हैं कपिल मुनि, कहते हैं वही कपिल मुनि जब संन्यास धारण कर लेता है और संन्यास धारण करने के बाद सब लोगों को प्रतिबोध देते हुए कहता है कि इस दुनिया में कैलाश के समान असंख्य सोने और चांदी के पर्वत हो जाए तो भी लोभी पुरुष को तृप्ति नहीं होती है, क्योंकि इच्छाएं तो आकाश के समान अनंत हुआ करती है। हाँ मेरे प्यारे भाइयों बहनों, सभी से मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि हमें अपने जीवन में लोभ का गुलाम नहीं बनना चाहिए, लोभ का गुलाम नहीं बनना चाहिए। जीवन में आगे जरूर बढ़िए, जीवन में आगे जरूर बढ़िए और जीवन में धन भी कमाइए। धन कमाना बुरा नहीं है, लेकिन धन का गुलाम बनना, बुरा है। धन का गुलाम बन जाना ये बुरा है। धन जीवन में उपयोग के लिए होता है तो हम उसका खुद के लिए भी उपयोग करें और दूसरों के लिए भी उपयोग करें, तभी वो हमारे लिए कल्याण का मार्ग बन जाया करता है। तो अपने जीवन में हमें लोभ को संतोष से जीतने की कोशिश करनी चाहिए। लोभ को संतोष से जीतने की कोशिश करनी चाहिए। अपने आप को कंजूस मत बनाइए, अपने आप को कंजूस मत बनाइए, अपने आप को उदार बनाने की कोशिश कीजिए। अपने आप को कंजूस बनाने की बजाय उदार बनाने की कोशिश कीजिए। एक बार क्या हुआ, एक बार क्या हुआ, एक व्यक्ति, कंजूस व्यक्ति, वो खेत के रास्ते से जा रहा था। खेत के रास्ते से जाते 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 उसके पाँव में कांटा चुभ गया। उसके पाँव में कांटा चुभ गया, पाँव में कांटा चुभ गया। तो उसने भगवान से कहा, भगवान तेरा धन्यवाद, भगवान तेरा धन्यवाद, अच्छा हुआ मैं जूते पहन करके नहीं आया, नहीं तो मेरे जूते खराब हो जाते। कंजूस व्यक्ति, कंजूस व्यक्ति ना तो खुद का भला करता है ना दूसरों का भला करता है। एक व्यक्ति होटल में पहुंचा, एक व्यक्ति होटल में पहुंचा अपनी पत्नी के साथ, बुजुर्ग व्यक्ति था, और उसने कहा कि भाई एक प्लेट लेकर के आओ, एक प्लेट लेकर के आओ। और उस वेटर ने देखा कि पति पत्नी दोनों आए हुए हैं, लेकिन पहले पति खा रहा है, पत्नी चुप बैठी है। तो उसने पूछा, भाई क्या बात है, आप दोनों साथ साथ क्यों नहीं खा रहे हो, आप दोनों साथ साथ क्यों नहीं खा रहे हो? उसने कहा, क्या बताऊं, सवाल तो तेरा नेक है पर हमारी बत्तीसी एक है। सवाल तो तेरा नेक है पर हमारी बत्तीसी तो एक ही है। प्लीज अपने जीवन में कंजूसी को महत्व मत दीजिए, कंजूसी को स्थान मत दीजिए। अपने आप को दिल से थोड़ा उदार बनाने की कोशिश कीजिए, अपने आप को उदार बनाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि याद रखना, कंजूस व्यक्ति न खुद का भला कर पाता है न दूसरों का भला कर पाता है, पर उदार व्यक्ति खुद का भी कल्याण कर लेता है और दुनिया का भी कल्याण कर लिया करता है। तो याद रखना, अगर मंदिर में मूर्ति ना हो तो मंदिर बेकार हो जाता है। अस्पताल में सब कुछ हो पर डॉक्टर ना हो तो अस्पताल बेकार हो जाता है। ठीक वैसे ही भोजन में सब कुछ हो पर नमक ना हो तो भोजन बेकार हो जाता है। वैसे ही जीवन में सब कुछ हो पर परोपकार ना हो तो ये जीवन भी बेकार हो जाता है। तो हम अपने जीवन में संतोषी बने, परोपकारी बने, कंजूसी और लोभ को बाहर निकालें। तो हमारी ये मन का दोष अगर दूर हो गया तो भगवान कहते हैं हमारा जीवन सुखी और आनंद भरा बन जाएगा। सबके लिए बहुत बहुत
ओम।